अब हमारा अगला टॉपिक है that is Working Capital और शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजन। देखो Working Capital होता है ना, वर्किंग जो कैपिटल, वो फंड जो हमें डे टू डे एक्सपेंसेस को मेंटेन करने के लिए हमें चाहिए। जैसे मान के चलिए कि मेरी दुकान है, अगर मेरी किराने की दुकान है तो वहाँ पे लेबर रोज़ काम करने आता है, लेबर को मुझे पर डे पेमेंट देना होगा। मैं अपने घर से दुकान पे जाता हूँ तो मुझे पेट्रोल के खर्चे होते हैं, तो मुझे वो दे, डेली देना पड़ेगा। डेली में कुछ ना कुछ ऐसे एक्सपेंसेस मैं रेगुलर बेसिस पर करता हूँ जो मुझे बिजनेस को चलाने के लिए चाहिए, ठीक है, such as paying bills, purchasing inventory and covering employees wages. तो वो कैपिटल का जो पार्ट जो हमें day to day business expenses को रन करने में मदद करता है वो हमारा कहलाता है Working Capital. Managing Working Capital is a short term investment. देखो फिक्स्ड कैपिटल को हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट बोलते हैं और Working Capital को हम करते हैं short term investment decision, because it involves ensuring the company has enough cash flow to meet immediate needs without running out of money. तो इसको मैनेज करना इसलिए ज़रूरी होता है ताकि हमें जो डे टू डे एक्सपेंसेस हमको अपने मेंटेन करने हैं उसको हम इजीली मेंटेन कर सकें और हमारा पैसा कम नहीं हो। तो इससे बिजनेस हमारा जो होता है ना वो स्मूथली चलता है और कोई फाइनेंशियल डिफिकल्टीज जो डे टू डे लेवल पर होते हैं हमें वो फेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। So I hope this is clear to you. Working Capital is equal to, देखो Working Capital का फॉर्मूला होता है current assets minus current liabilities, तो आप ये भी इसको याद कर लेना। अब ये दो तरीके का होता है, ग्रॉस Working Capital और net Working Capital. Gross Working Capital refers to investment in all current assets such as cash, bills receivable, prepaid expenses, inventories, etc. These current assets get converted into cash within an accounting year. तो देखो नाम में क्या लिखा है, ग्रॉस, ग्रॉस ही लिखा हुआ है, तो जितना भी हमने करंट एसेट्स में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है सब कुछ हम, अ, उसको इंक्लूड कर लेंगे। लेकिन जैसे ही हम नेट करेंगे तो नेट का मतलब क्या होता है, डिफरेंस। ये इकोनॉमिक्स में भी हम लोगों ने पढ़ा है, नेट का मतलब क्या होता है, डिफरेंस। किस चीज़ का डिफरेंट, करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटी का डिफरेंस, ठीक है। कि हम, हम जो देखो करंट एसेट्स हैं जो हमें कैश एसेट्स हैं, लेकिन लायबिलिटीज़ भी है तो जो हमें, अ, पे ऑफ करनी पड़ेंगी, जो हमें पे करनी पड़ेंगी, तो उसके मतलब जब हम एसेट्स में से लायबिलिटी घटा देते हैं तो हमारे पास नेट एसेट कितना बचा, ठीक है, वो हमारे लिए क्या है, एसेट है। सो वो कहलाता है आपका net Working Capital. Factors affecting the Working Capital. अच्छा, अभी हम लोगों ने देखा कि factors affecting the fixed capital, तो उसी तरीके से Working Capital का सेम ही पॉइंट है, ठीक है। तो सबसे पहला nature of the business again, देखो अगर कोई रिटेल शॉप है, ठीक है, जो छोटी मोटी दुकान है, तो वहाँ का Working Capital रिक्वायरमेंट भी क्या होगा, कम होगा। देखो बिजनेस का नेचर जितना मतलब बड़ा होगा, जितने बड़े नेचर का होगा, जितने लार्ज स्केल पे काम करेगा, उसका Working Capital रिक्वायरमेंट, उसका फिक्स्ड कैपिटल रिक्वायरमेंट क्या होगा, डिफरेंट होगा। होलसेलर्स, अब होलसेलर का रिक्वायरमेंट ऑब्वियसली ज़्यादा होगा as compare to retailers. Manufacturing होंगी तो उनकी रिलेटिवली ज़्यादा होगी, ठीक है। So I hope this is clear to you.
सेकेंड, स्केल ऑफ ऑपरेशन। जो बिजनेसेस काफ़ी लार्ज स्केल पे ऑपरेट करेंगे ऑब्वियसली उनका Working Capital रिक्वायरमेंट ज़्यादा होगा, उनका फिक्स्ड कैपिटल रिक्वायरमेंट भी काफ़ी ज़्यादा होगा, ठीक है। बिजनेस साइकिल फ्लक्चुएशन। देखो बिजनेस साइकिल क्या होता है, बिजनेस साइकिल होता है ना कि बिजनेस जब रेगुलर बेसिस पे चलता है तो उसके काफ़ी सारे अलग-अलग लेवल्स होते हैं। एक होता है कि एक फेज़ होता है जब उसमें क्या होता है बिजनेस में ग्रो होता है तो उसे बूम कहते हैं, ठीक है, बूम पीरियड। जब वो डाउन चला जाता है तो उसे रिसेशन कहते हैं। तो बूम पीरियड वो पीरियड होता है जहाँ पे मार्केट काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, मार्केट में काफ़ी ज़्यादा डिमांड है और डिमांड ज़्यादा है तो प्रोडक्शन भी क्या हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है, इन्वेंट्रीज भी क्या हो रहे हैं, दुकान मतलब जो प्रोड्यूसर वो इन्वेंट्री ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहे हैं, रिटेलर्स ज़्यादा सामान रख रहे हैं अपने पास, ठीक है। तो बिजनेस को जो क्या उस टाइम में जरूरत हो रही है, Working Capital काफ़ी ज़्यादा जरूरत पड़ेगा। लेकिन अगर डिप्रेशन है, मार्केट पूरी तरह से मंदी पड़ चुकी भी है, कोई सामान बिक नहीं रहा है, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, Working Capital रिक्वायरमेंट फॉल कर जाएगा। So I hope you have understood this. Fourth point है इसमें हमारा, दैट इज सीजनल फैक्टर। देखो कुछ ऐसे गुड्स प्रोडक्ट होते हैं जो पूरे साल भर उनकी डिमांड होती है, जैसे आलू, जैसे प्याज, ठीक है। तो जो, जो भी सेलर्स इन चीज़ों को मेंटेन करेंगे तो उन्हें इसका स्टॉक तो थ्रू आउट मेंटेन करना पड़ेगा, तो उन्हें Working Capital रिक्वायरमेंट क्या होगी, काफ़ी ज़्यादा होगी। और जो सीजनल होते हैं, जो ओकेजनली होते हैं, कभी-कभी आते हैं, तो उनका बस उस सीजन टाइम पे रहेगा और ऑफ सीजन आएगा तब उनका रिक्वायरमेंट क्या हो जाएगा, काफ़ी कम हो जाएगा। So I think this is clear to you. और पांचवा है तुम्हारा credit allowed. So credit allowed का मतलब क्या होता है ना, देखो जब हम किसी को डेट, जब जो कोई हमसे किसी को हम जब क्रेडिट सेल्स करते हैं तो डेटर्स को हम एक टाइम पीरियड देते हैं कि दस दिन पंद्रह दिन। तो देखो अब इसी को हम कहते हैं credit policy. So credit policy refers to average period for collection of sale proceeds, कि हम जब किसी को उधार सामान बेच रहे हैं तो कितने दिन में हम अपने, आ, हम उसे पैसे वापस हमें ले लेनी है, ठीक है। ये किस पे डिपेंड करता है, देखो अगर हम कोई, कोई अनजान आदमी आया है तो हम उसे ऑब्वियसली क्रेडिट नहीं देना चाहेंगे। कोई बहुत अच्छा ट्रस्ट मतलब बंदा है जिसको हम भरोसा करते हैं तो उसे हम लंबे समय तक के लिए क्या दे सकते हैं, उधार दे सकते हैं, ठीक है। सो अगर एक कंपनी एक लिबरल क्रेडिट पॉलिसी फॉलो करती है कि ठीक है भाई सामान तो हमारा बिका ना, हम ज़्यादा किसी को परेशान नहीं करेंगे, दस पंद्रह बीस दिन का टाइम देंगे, हम बहुत लिबरल हैं कि ठीक है पैसा जब आए हमें कोई दिक्कत नहीं है, तो वहाँ पे Working Capital रिक्वायरमेंट क्या होगी, डिफरेंट होगी, ठीक है। और वहीं पे अगर कंपनी काफ़ी स्ट्रिक्ट पॉलिसी फॉलो करती है क्रेडिट की, तब वहाँ पे वो बिल्कुल मतलब ज़्यादा टाइम पीरियड देगी नहीं, तो वहाँ Working Capital का रिक्वायरमेंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। सो फ्रेंड्स ये था factors affecting the Working Capital and I hope you have understood the topic.